Meaning and concept of child physiology, यानी कि बाल मनोविज्ञान का अर्थ एवं परिभाषा देखेंगे, जो आपके Hostel warden में 10 नंबर के प्रश्न पूछा जा रहा है। यानी कि Hostel warden में एक नया पैटर्न ऐड किया गया है बाल मनोविज्ञान से, जिसमें आपका पूरा मैं डेफिनेशन कराने वाला हूँ। ये आपका पार्ट टू वीडियो है। पार्ट वन वीडियो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है, जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, इनका पूरा मैं डिटेल आपको बताने वाला हूँ। बाल मनोवैज्ञानिक होता क्या है, है ना। तो मीनिंग ऑफ चाइल्ड फिजियोलॉजी, बाल मनोवैज्ञानिक का अर्थ देखेंगे, डेफिनेशन इसके बाद हम देखने वाले हैं। पूरा जानकारी मैं आपको बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, स्किप नहीं करना है। ठीक है, अगर आप पहली बार आए हमारे चैनल पर तो जल्दी से जाइए, वीडियो को subscribe और लाइक करके रख लीजिएगा। चलिए बात करते हैं, पूरा ध्यान से समझिएगा, यहाँ से इम्पोर्टेंट टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो बाल मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक विषय में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इसमें गर्भ शिशु की अवस्था, जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ ना, उसको ध्यान से समझना। इसमें गर्भ शिशु की अवस्था में 12 वर्ष की आयु तक के बालक के विकास का भाषा, मानसिक शक्ति, बुद्धि, सीखना, व्यक्तित्व आदि सभी विषयों का अध्ययन किया जाता है। ये क्या कहलाता है आपका बाल मनोवैज्ञानिक। डेफिनेशन देखने वाले हैं, जो कि अलग-अलग जो एक करता धरता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं उसके वंशानुक्रम का, उसकी वृद्धि में योगदान, वह कौन-कौन सी प्रेरणाएं हैं जिन्हें वह जन्म से लेकर आया है, बालक की बुद्धि की किस प्रकार विकसित होती है, इन सभी बातों का उत्तर हम मनोविज्ञान विषय देता है। ठीक है, बालक के विषय के साथ संवेदना, प्रत्यक्ष, स्मृति, कल्पना आदि मानसिक क्रियाओं की उत्पत्ति, विकास का अध्ययन ही बाल मनोविज्ञान कहलाता है। ठीक है, तो इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में आपको मैं बांट कर आपको पढ़ाऊंगा, इससे कहाँ से और कैसे प्रश्न पूछा जाता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ से आप देखिएगा, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। ठीक है, बाल मनोवैज्ञानिक यानी शाब्दिक दृष्टि से विचार करें तो बाल मनोवैज्ञानिक बालक के मन के अध्ययन करने वाला मनोविज्ञान। इसके हम कह सकते हैं कि देखिए जो मनोविज्ञान है यानी कि फिजियोलॉजी है आपका, परंतु बालक की जो गतिविधि है उसको हम भली भांति हम निरीक्षण कर सकते हैं, समझ सकते हैं। ये आपका क्या कहलाता है, बाल मनोविज्ञान कहलाता है। ठीक है, मतलब जो गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था तक जो रहता है आपका बाल्यावस्था, यानी कि जीरो से बारह वर्ष की अवधि तक जो रहता है आपका, मतलब जो सीखने वाले बच्चे रहते हैं उसको हम बाल मनोविज्ञान कहते हैं। देखिए यहाँ पर बालक का मानसिक विकास जितना महत्वपूर्ण है उतना ही यहाँ पर शारीरिक विकास भी महत्वपूर्ण है। ठीक है, ध्यान से समझिएगा। बालक मनोविज्ञान यदि केवल बालक के मानसिक विकास का ही अध्ययन प्रस्तुत करेगा तो यह बड़ा सीमित दृष्टिकोण होगा।
प्रौढ़ व्यक्ति के मन में अध्ययन भी ठीक प्रकार से नहीं कर सकते, फिर बाल मन का अध्ययन करना तो और भी कठिन कार्य है, है ना। तो देखिए, शारीरिक चेष्टाएं, शारीरिक क्रियाएं, शारीरिक गतिविधियां, इन सब के द्वारा बाल मन के अध्ययन बड़ी सरलता से किया जा सकता है। देखिए, बाल मनोवैज्ञानिक बालकों के शारीरिक तथा मानसिक विकास का अध्ययन करता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बाल विज्ञान की यानी कि मनोविज्ञान की डेफिनेशन देखेंगे, इसके अवधारणाएं देखेंगे, क्या-क्या इसकी स्टेप्टी है, स्टोरी है, ठीक है। तो डेफिनेशन ऑफ चाइल्ड फिजियोलॉजी के बारे में देखते हैं तो क्रो और क्रो के अनुसार, ये ध्यान से समझिएगा, यहाँ से आपके एग्जाम में बिल्कुल पूछे जाएंगे जो डेफिनेशन मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। ये इसको याद कर लीजिएगा या फिर आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इसको पीडीएफ को ले सकते हैं या फिर अगर watssap group पर जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो ये जो वीडियो है आपका पार्ट टू वीडियो, ठीक है, ये जो पार्ट टू वीडियो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। लेक्चर के तौर पर आपको टॉपिक वाइज रिकॉर्डेड क्लास लेकर आया हूँ, जिसमें ऐसे ही दोबारा वीडियो नहीं मैं डालने वाला, ठीक है। ये आपका बिल्कुल डेमो के तौर पर आपको मैं करा दे रहा हूँ, ठीक है। पार्ट टू वीडियो है, इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण है, यानी कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको थ्योरी के तौर पर मैं आपको रिकॉर्डेड क्लास अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। वीडियो आपको पसंद आता है या काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है तो वीडियो में पार्ट थ्री वीडियो लेकर आऊँगा, ठीक है। अगर आप चाहो तो मैं थ्री लेकर आऊँगा, अन्यथा मैं नहीं लाऊँगा, ठीक है। जितना ज़्यादा हो सके तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक स्टूडेंट के पास यह वीडियो पहुँच सके, ठीक है। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा पार्ट थ्री वीडियो लाना चाहिए या फिर नहीं, ठीक है। तो देखिए यहाँ समझिएगा, क्रो है ना, क्रो और क्रो के अनुसार बाल मनोवैज्ञानिक वह वैज्ञानिक अध्ययन है जो व्यक्ति के विकास का अध्ययन गर्भकाल के प्रारंभ से लेकर किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था तक रहता है। अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए कि आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कि व्यक्ति के विकास का अध्ययन, एक मिनट ना, यहाँ पर ध्यान से समझना, मैं जो टॉपिक बता रहा हूँ। व्यक्ति के विकास का अध्ययन गर्भकाल के प्रारंभ से लेकर, ये एग्जाम में पूछ सकता है किसने कहा था और किसके अनुसार कहा था, किसको, तो क्रो के अकॉर्डिंग टू, ठीक है, किसके अकॉर्डिंग, क्रो के अकॉर्डिंग टू यहाँ पर किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था तक करता है, ये ए के अनुसार बोला गया है। उसी प्रकार जेम्स ड्रिवर के अनुसार देखते हैं, यानी जेम्स ड्रिवर के अकॉर्डिंग टू कहता है कि बाल मनोविज्ञान वह शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्व की अवस्था तक विकसित हो रहे मानव का अध्ययन ही किया जाता है। यहाँ तक आपको क्लियर हुआ, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका कि आइजेक के अकॉर्डिंग टू हम कहते हैं कि बाल मनोविज्ञान वह संबंध बालक है जो मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाओं के विकास से है। इसमें गर्भकालीन अवस्था, जन्म, शैशव, बाल अवस्था, किशोरावस्था पर तक के मनोवैज्ञानिक विकास प्रक्रियाओं का अध्ययन करना ही किया जाता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ।
अब देखने वाले हैं बाल मनोवैज्ञानिक के बारे में, जो द्वारा बालकों में अपेक्षित परिवर्तन, ठीक है। तो शिक्षक के लिए बाल मनोवैज्ञानिक का ज्ञान बहुत आवश्यक है। यदि शिक्षक अपने इस ज्ञान को विद्यार्थी के जीवन में प्रयोग करे तो महत्वपूर्ण परिवर्तन कर सकता है। देखिए बाल मनोवैज्ञानिक ज्ञान में शिक्षक शिक्षक को बालक के विकास की प्रक्रिया एवं विकास के सिद्धांत का ज्ञान होना आवश्यक है, ठीक है, और सही दिशा में देना आवश्यक है, ठीक है। मनोविज्ञान ने यह सिद्ध कर दिया कि बालक की प्रारंभिक आयु सीखने की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। मतलब इसका कहने का मतलब है कि मनोविज्ञान ने सिद्ध किया है कि बालक की जो प्रारंभिक आयु होती है, यानी कि बच्चे की जो सबसे छोटी उम्र होती है, वो सीखने की बहुत ही अच्छी दृष्टि होती है। यही कारण है कि उच्च कक्षाओं की तुलना में छोटी कक्षाओं का अध्ययन एवं विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसका कहने का मतलब यह है कि अगर बच्चे को अच्छे से सिखाओगे, जैसे कि देखिए टीचर अगर विद्यार्थी को छोटी सी उम्र में अच्छी से अच्छे ज्ञान देने के लिए अच्छी से अच्छी शिक्षा दे तो वह बच्चा बड़ा होकर अच्छे ज्ञानी बन सकता है या अच्छे से विचार ला सकता है, ठीक है। यही क्योंकि शिक्षक के स्वास्थ्य के बारे में अच्छा ज्ञान होगा। विद्यालय केवल पढ़ने का स्थान ही नहीं है, बल्कि विद्यालय में बालकों के सर्वांगीण विकास भी किया जाता है, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, ये वाला याद रखना, सर्वांगीण विकास के लिए किया जाता है। ये आपका 2009 में लागू किया गया था सर्वांगीण विकास, ठीक है। इसके बाद ये वाला टॉपिक ध्यान से समझिएगा, बाल मनोवैज्ञानिक ज्ञान से शिक्षक किशोरों की समायोजन की समस्या दूर कर सकेंगे। किशोरावस्था में बालक बालिकाओं की अनेक समस्याएं होती हैं, लेकिन बाल मनोविज्ञान ज्ञान क्या है, शिक्षा उनको सही राह दिखाना, ठीक है। यदि समय उनको सही दिशा नहीं दी गई तो अपराधी एवं गंदी आदतों से ग्रस्त बालक बन जाएंगे। यानी कि इसका कहने का मतलब है कि शिक्षा ग्रहण करना, ठीक है, और शिक्षा देना में बहुत अंतर होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और पार्ट थ्री वीडियो अगर आप लाना चाहो, है ना, आप कब बोलेंगे, मैं आपको कह रहा हूँ, अगर आप कहेंगे तो हम लाएंगे, अन्यथा नहीं लाएंगे। अगर ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आता है तो हम लाएंगे वीडियो पार्ट थ्री का, ठीक है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा पार्ट थ्री वीडियो लाना चाहिए नहीं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाइएगा वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऑल पर सेट कर लीजिएगा, ठीक है। मैं जब भी रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। ये जो टॉपिक है, ये जितना भी टॉपिक है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ये जो सब्जेक्ट है ये मैं आपको पार्ट थ्री वीडियो में आपको पूरे डिटेल के साथ समझाऊंगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इसका पहले हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंस क्या क्या है इसका हेड, ठीक है। तो अधिगम का महत्व यानी इम्पोर्टेंस ऑफ लर्निंग, अधिगम का महत्व यानी मनोविज्ञान का अर्थ है यानी परिभाषा, अवधारणा, विकास, विशेषताएं, क्षेत्र, उपयोगिता, शाखाएं, यानी कि फिजियोलॉजी मीनिंग इन हिंदी। उसके बाद शिक्षा, मनोविज्ञान की परिभाषा, प्रकृति, अर्थ, उपयोगिता, आवश्यकता, यानी कि एजुकेशनल फिजियोलॉजी ऑफ पीडीएफ, ठीक है, इसका भी आपको मिल जाएगा।
एक शिक्षक को शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की आवश्यकता क्यों होती है, why is the office today off, ठीक, educational physiology needs of for a teacher, ठीक है। वृद्धि एवं विकास के सिद्धांत यानी principle of growth and development, यानी कि यहाँ पर वृद्धि और विकास के सिद्धांत के बारे में बताया गया है। ये आपको पार्ट थ्री वीडियो में आपको मिल जाएगा, यानी कि अगर आप चाहो तो हम लाएंगे। इसके बाद है लर्निंग रूल्स एंड प्रिंसिपल, यानी कि अधिगम के नियम व सिद्धांत, ये आपका भी पार्ट थ्री वीडियो में रहेगा अगर आप चाहो तो, ठीक है। ये भी आपका रहने वाला है कि factors of affecting in growth and development of child, यानी बालक के वृद्धि व विकास को प्रभावित करने वाले कारक, ये भी आपका पार्ट थ्री वीडियो मिल जाएगा, लेकिन आप चाहो तो, ठीक है। इसके बाद है आपका शिक्षा मनोविज्ञान यानी कि utility of education physiology in Hindi, यानी कि इसका आप पार्ट थ्री वीडियो में भी मिलने वाला है अगर आप चाहो तो। अभिवृद्धि एवं विकास की संकल्पना और अंतर यानी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, ये वृद्धि एवं विकास अगर आप चाहो तो पार्ट फोर वीडियो में आप इसको कंफर्म मैं आपको करा दूंगा। सेल्फ इमेज सुधारने के तरीके ने ways to improve self image, meaning of self image, यानी कि सेल्फ इमेज को सुधारने के तरीके क्या हैं, कैसे हैं, आपको पार्ट फोर वीडियो में मिल जाएगा। यानी कि ये आपका पार्ट टू वीडियो है, पार्ट वन वीडियो आपका डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है। ऐसे और वीडियो चाहते हो तो सबसे पहले वीडियो में कमेंट कीजिएगा कि सर ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है, हम इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे, ठीक है, हम इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे अधिक से अधिक युवाओं के पास बिल्कुल करेंगे, ठीक है। अगर वास्ट क्लियर किया कंटिन्यू बी टू एंड, ठीक है, end for of continue, continue be together, यानी कि कल आपको मिल जाएगा अगर आप चाहो तो। अगर कमेंट कीजिएगा इस वीडियो में कि सर ये जो क्लास है बहुत ही बेहतर था, आप पार्ट थ्री वीडियो ज़रूर लाएं, तो हम लाएंगे। Okay, thanks for.